नमस्कार, मैं vaibhav mishra, medical and psychiatric social worker, mental health counsellor. दोस्तों, घबराहट की समस्या का सामना कर रहे बहुत सारे लोगों की काउंसलिंग कर मैंने ये समझा है कि अक्सर ही घबराहट की समस्या का सामना कर रहे इंसान का मन हर जगह दुख को देखने लगता है। वह हर दूसरे इंसान से अपनी तुलना करने लगता है कि उसके आसपास मौजूद लोग कितने अधिक खुश हैं और वह कितना अधिक दुखी है। जब वह किसी इंसान को हंसता हुआ देखता है तो उसे लगता है कि दूसरे लोग तो हंस रहे हैं और मेरे जीवन में कितना अधिक दुख है। वह जब किसी इंसान को कहीं घूमता हुआ देखता है तो उसे लगता है कि सभी लोग अपने जीवन को एंजॉय कर रहे हैं, यहाँ से वहाँ घूम रहे हैं, परंतु मैं घबराहट के चलते कहीं भी आ जा नहीं पा रहा हूँ। जब वह किसी इंसान को शादी ब्याह में नाचते हुए देखता है तो उसे लगता है कि दूसरे लोग कितना एंजॉय कर रहे हैं, कितना उत्साह है जीवन में, परंतु मेरे जीवन में तो केवल और केवल निराशा है। अगर यह स्थिति आपके साथ बन रही है दोस्तों, तो यहाँ पर दो बातों को समझना बहुत ही ज़रूरी है। पहली समझने वाली बात यह है दोस्तों कि अगर रास्ते में आप जा रहे हैं तो जैसे आपको देखते हुए कोई यह नहीं बता सकता है कि आपके जीवन में क्या परेशानियां हैं, ठीक इसी तरीके से आप यह नहीं समझ सकते हैं कि दूसरे के जीवन में क्या परेशानियां चल रही हैं। हो सकता है कि जितना संघर्ष आपके जीवन में हो उससे कहीं अधिक संघर्ष सामने वाले व्यक्ति के जीवन में हो, और उसके बाद भी वह हंसने और मुस्कुराने का प्रयास कर रहा हो। तो यहाँ पर आपको तुलना बंद करनी होगी, क्योंकि जब मन तुलना करता है, दूसरे को खुश देख करके यह सोचता है कि मेरे जीवन में दुख है, तो कहीं ना कहीं मन आपको अपने जाल में फंसा लेता है, आपको कमज़ोर बना देता है, जिसके चलते घबराहट से बाहर निकलने के आपको जो प्रयास करने चाहिए वह प्रयास आप नहीं कर पाते हैं। और दूसरी बात यह दोस्तों कि जब आप हंसते मुस्कुराते हुए चेहरों को देखते हैं, जब आप किसी को खुश होता हुआ देखते हैं, तो अपने मन में यह भाव लेकर आएं, मुझे भी खुश होना है, मुझे भी आनंदित होना है, मुझे भी जीवन के सकारात्मक पहलुओं को देखना है, मुझे भी अपने जीवन को अच्छी तरीके से जीना है, जैसे दूसरे लोग खुश हो रहे हैं मैं भी वैसा ही खुश होऊंगा। तो मुस्कुराते हुए, खुश होते हुए चेहरे को देख करके आपको भी खुश होने का प्रयास करना है। और इस बात को बहुत अच्छे से समझना है दोस्तों कि जब हमको किसी इंसान के साथ अपनी तुलना करनी ही है तो हम क्यों ना वह तुलना करें जिससे हमारे जीवन में खुशी आ सके।
हम मन के खेल से बचने का प्रयास करें। जो मन हमें नकारात्मक विचारों में उलझा रहा है उससे बचने का प्रयास करें और यह समझें कि अगर हम जीवन के सकारात्मक पहलुओं को देखते हैं, अगर हम जीवन के आशायुक्त पहलुओं को देखते हैं, तो हमारे जीवन में भी धीमे-धीमे करके परिवर्तन आने लगेगा। और अगर आप पाते हैं कि आप लगातार घबराहट से बाहर निकलने का प्रयास कर रहे हैं परंतु उसके बावजूद भी आपको सफलता नहीं मिल पा रही है, तो आप ऑनलाइन mental health काउंसलिंग के लिए संपर्क कर सकते हैं। अपना ख्याल रखिए। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।